जय हिंद दोस्तों, मैं विपिन कुमार आपका अपने YouTube channel web study point में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आपको हम मैथ पढ़ा रहे हैं। मैथ में हमारा क्षेत्रमिति चल रहा है और जो क्षेत्रमिति में हमारा हमने आपको दो दो तरह के क्वेश्चन पढ़ा दिए हैं। हमने आपको ट्रायंगल में पढ़ाए थे समबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज और सिंपल जो त्रिभुज वाले जो क्वेश्चन होते हैं, ये दो तीन तरह के क्वेश्चन आपको कराए हैं। आज जो हम चले चलाएंगे, आज हमारा चलेगा रेक्टेंगल यानी कि आयत। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, प्लीज़ आप अपने घर से बेवजह बाहर ना निकले। कोविड नाइन्टीन की बहुत ज़्यादा महामारी चल रही है, घर में रहे, सेफ रहे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, शेयर करें। ठीक है दोस्तों, हमारे वेब स्टडी परिवार को आप ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाएं। तो हम चलते हैं क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों आते हैं हम क्वेश्चन पर। <clears throat> क्वेश्चन आज हम आपको आयत यानी कि रेक्टेंगल बेस्ड जितने भी क्वेश्चन हैं वे सभी कराएंगे। मैंने सबसे पहले आपको वीडियो में जो सबसे पहले वीडियो आई थी Mensuration की, उनमें आपको सारे फॉर्मूले याद करा दिए थे, अच्छे से समझा दिए थे। आज जो हमने आयत के फॉर्मूले लगाए थे, मतलब लिखवाए थे आपको और याद कराए थे, उनका यूज हम यहाँ इन क्वेश्चनों में करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो बढ़ते हैं हम क्वेश्चन की ओर। जो क्वेश्चन है हमारा, एक आयताकार प्लेट की जो भुजाएं है पाँच अनुपात चार चार का अनुपात में है, यानी कि एक आयताकार प्लेट की प्लॉट है, सॉरी प्लॉट की भुजाओं में पाँच Ratio फोर का अनुपात है और इसका क्षेत्रफल पाँच सौ वर्ग मीटर है, तो प्लॉट का परिमाप क्या होगा। ठीक है दोस्तों, ये हमें क्वेश्चन करना है। देखो जी कैसे करेंगे। सबसे पहले जो दो भुजाएं दे रखी है, मान लिया भुजा जो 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 भुजा एक तो हमारी फाइव एक्स है, एक हमारी फोर एक्स है। ठीक है दोस्तों, अब इन्होंने कहा है कि आयत का क्षेत्रफल पाँच सौ वर्ग मीटर है, तो आयत का क्षेत्रफल होता कितना है, आयत का क्षेत्रफल यानी एरिया होता हमारा लंबाई गुना चौड़ाई, और जो ये अनुपात दे रखा है यानी भुजाओं का, यानी कि लंबाई और चौड़ाई का अनुपात दिया हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो क्वेश्चन में दिया है जो आयत का क्षेत्रफल है कितना है, 500 मीटर स्क्वायर। ठीक है जी, और लंबाई और चौड़ाई का जो कि लंब ये इनका मान है हमारा पाँच एक्स और चार एक्स। ठीक है दोस्तों, तो ये कितना हो गया, पाँच चौक बीस एक्स स्क्वायर, और ये हो गया हमारा पाँच सौ। एक जीरो से एक जीरो कट जाएगी, दो से पचास कट जाएगा, यानी पच्चीस, यानी एक्स स्क्वायर बराबर कितना आ गया हमारा पच्चीस। पच्चीस क्या होता है हमारा पाँच का स्क्वायर। दोनों तरफों का वर्गमूल ले लिया, तो यहाँ से हमारा x बराबर कितना आ जाएगा, पाँच, यानी कि x की वैल्यू कितनी आ गई, पाँच आ गई। हमें क्या निकालना है, प्लॉट का परिमाप, यानी कि जो आयताकार प्लॉट है उसका परिमाप। तो आयताकार जो भी कोई आकृति है आयताकार की, उसका परिमाप कितना होता है, परिमाप होता है हमारा P is equal to two L plus B, ठीक है जी, यानी कि दो गुण दो गुना एल कितनी है हमारी पाँच एक्स, बी कितनी है हमारी चार एक्स, यानी टोटल कितना होगा दो गुना, इन दोनों को जोड़ेंगे तो नौ एक्स। एक्स की वैल्यू कितनी आई है हमारी, एक्स की वैल्यू आई है पाँच, इन नौ गुना पाँच कितना हो गया, नौ पंजे पैंतालीस, पैंतालीस की दो में गुना कराएंगे तो कितना हो जाएगा नब्बे, यानी कि नब्बे मीटर इसका परिमाप हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये हमारा छोटा सा क्वेश्चन था, फॉर्मूला बेस, आप इनको इस तरीके से कर सकते थे। आगे आते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमारा सिंपल है, फॉर्मूला बेस। यदि एक आयताकार मैदान की भुजाओं में तीन Ratio टू का अनुपात है, ठीक है जी, और इसका परिमाप अस्सी मीटर है, तो इसकी चौड़ाई ज्ञात करनी है। बिल्कुल सिंपल तरीके से आप कर सकते हो। देखो जी, हमें दिया है भुजाओं का अनुपात, यानी भुजाएं क्या होती है, इसकी लंबाई और चौड़ाई तो होती है, आयत हमारा ये तो होता है, ये बनाया हमने आयत ए बी सी और डी, यानी कि लंबाई होती है और ये चौड़ाई यानी बी, यानी कि जो ये Ratio दिया है लंबाई और चौड़ाई का Ratio दिया है, यानी कि एल Ratio बी का जो मान दे रखा है हमारा तीन Ratio दो दे रखा है, ठीक है जी, और इनका परिमाप दिया है हमारा अस्सी मीटर। तो आयत का परिमाप क्या होता है, आयत का परिमाप होता है दो गुना एल प्लस बी। आयत का परिमाप बराबर कितना दिया है अस्सी, ठीक है दोस्तों। और एल और बी की वैल्यू कितनी है हमारी, एल और बी की यानी कि तीन एक्स प्लस के दो एक्स बराबर अस्सी, दो से इसको काट देंगे कितना चालीस, ये कितना हो गया हमारा पाँच एक्स, पाँच एक्स बराबर चालीस। तो यहाँ से एक्स आ गया आठ पंजे पचे कम पाँच और पाँच अट्ठे चालीस, यानी एक्स की वैल्यू कितनी आ गई हमारी आठ, एक्स बराबर कितना आ गया आठ। हमें निकालनी चौड़ाई, चौड़ाई क्या है, लंबाई दो है, यानी कि लंबाई हमने क्या मानी तीन एक्स और ये चौड़ाई हो जाएगी हमारी दो एक्स, तो दो एक्स की वैल्यू चौड़ाई यानी बी निकालनी है, टू इंटू एक्स, एक्स की वैल्यू कितनी आई है हमारी आठ, यानी कि दो अट्ठे सोलह, ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर। इजीली से आप कर सकते थे, ठीक है। तो इसी प्रकार आप इन क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करते रहना। अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, एक आयताकार मैदान की भुजाओं में दो Ratio टू का अनुपात है और इसका परिमाप बीस सेंटीमीटर है, तो इसका क्षेत्रफल ज्ञात करें। ये भी सेम पहले वाला क्वेश्चन है, उसी की तरह है बिल्कुल। आप इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लो और आंसर बताना कमेंट करके क्या आंसर आएगा, ठीक है दोस्तों। इस क्वेश्चन को हम कराने रहे, आपको एक होमवर्क के रूप में दे दिया है, इसका आप हमें ज़रूर कमेंट करके आंसर बताइए क्या आएगा, ठीक है। तो हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
तो दोस्तों आते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक 38 मीटर लंबे तथा 32 मीटर चौड़े आयताकार क्षेत्र के अंदर की ओर चारों तरफ एक समान चौड़ाई वाला एक पथ बनाया गया। यदि पथ का क्षेत्रफल 600 मीटर स्क्वायर हो तो पथ की चौड़ाई ज्ञात करें। देखो जैसे सवाल को हम कैसे करते हैं, मैंने आपको इस तरीके के फॉर्मूले लिखाए थे। क्या फॉर्मूला, मैं आपको डायग्राम बना के भी समझा देता हूँ। ये एक हमारा आयत हो गया ए बी सी और डी, ठीक है दोस्तों। इसके अंदर एक समान चौड़ाई का, यानी कि समान चौड़ाई का एक पथ बना दिया, यानी कि जिसके चारों तरफ हमेशा कितनी बराबर चौड़ाई है, ठीक है। यानी डब्लू, ये भी हमारी क्या है डब्लू, और इधर भी डब्लू, इधर भी डब्लू, ठीक है दोस्तों। तो इसका जो हमारा मैंने आपको एरिया का फॉर्मूला लिखवाया था वो क्या था, हमारा फॉर्मूला था ए is equal to यानी कि two W L plus B. यदि अंदर बना रहे हैं तो माइनस, बाहर बनाते हैं आयताकार पथ के, आयताकार कोई भी मैदान है अगर उसके बाहर बनाते हैं तो प्लस लेते हैं, अगर उसके अंदर बनाते हैं तो माइनस लेते हैं, तो माइनस टू डब्लू, ठीक है दोस्तों। यहाँ से हमें क्या निकालना है, डब्लू की वैल्यू निकालनी है। देखो ए की वैल्यू कितनी दे रखी है 600, ए की वैल्यू 600 बराबर टू, और डब्लू की वैल्यू हमको निकालनी है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद में एल की वैल्यू कितनी दे रखी है 38 मीटर, प्लस बी की वैल्यू कितनी दे रखी है 32 मीटर, ठीक है जी, माइनस टू डब्लू। अब यहाँ से इसको सोल्व करेंगे और डब्लू की वैल्यू निकाल लेंगे। अब देख लो जी, दो से एक कट जाएगा, कितना तीन सौ डब्लू, इन दोनों को जोड़े अड़तीस और बत्तीस कितने हो गए हमारे सत्तर, माइनस टू डब्लू। इन दोनों में से क्या कॉमन है दो, दो को निकाल लेंगे हम बाहर, ये आ गया बाहर, तो यहाँ पे कितना बचेगा हमारा पैंतीस, और दो यहाँ से भी गायब हो जाएगा। अब दो से भी इसको भाग कर देंगे तो कितना आ जाएगा डेढ़ सौ, यानी ये कितना आ गया हमारा एक सौ पचास बराबर डब्लू इंटू पैंतीस माइनस डब्लू, ठीक है जी। अब ये है, इसको सोल्व करना है, डब्लू की वैल्यू करनी है। देख लो जी ऑप्शन से वैल्यू पुट करके देख लो, ये तो यानी कि मान लिया, चलो मैं मानता हूँ, माना यहाँ पे डब्लू बराबर यदि मैं दस मान लेता हूँ तो देखो दोनों यानी कि दोनों तरफ इक्वल आती है नहीं, इधर तो डेढ़ सौ है, तो यहाँ पे मैंने डब्लू की वैल्यू दस रख के देखी। तो दोस्तों यहाँ से स्क्रीन में दिख नहीं रहा होगा, मैं इधर लिख देता हूँ, यानी डब्लू की वैल्यू हमने कितनी मानी है दस मान ली, ठीक है जी। तो यहाँ पे देखो ये हमारा डेढ़ सौ बराबर डब्लू इंटू पैंतीस माइनस डब्लू, डब्लू के स्थान पे दस रख के देख लो पहले, दस इंटू पैंतीस माइनस दस, पैंतीस में से दस गए तो कितने बच गए पच्चीस गुना दस, तो कितना आ गया ढाई सौ, यानी कि ये तो इक्वल है नहीं इसके, तो ये ऑप्शन तो इसका होने का नहीं। ठीक है जी, तो नेक्स्ट देख लो कुछ और दूसरे, यानी अब चलो मान लो हमने हम पाँच रख के देखते हैं, यानी कि डब्लू बराबर इस बार मान लिया हमने कितना है पाँच है। अब देखो डेढ़ सौ बराबर कितना हो गया हमारा डब्लू इंटू पैंतीस माइनस डब्लू, यही तो है। डब्लू के स्थान पे क्या रखना है हमें, डब्लू के स्थान पे रखना है पाँच, यानी कि पाँच इंटू पैंतीस माइनस पाँच, पैंतीस में से पाँच गए कितने बच गए तीस गुना तीस, इन दोनों के वैल्यू कराए तो कितने आ जाएंगे हमारे डेढ़ सौ। ये क्या हो गया हमारा आंसर, यानी कि option B is the right answer. या तो आप इसको ऐसे कर सकते थे, या दोस्तों आप इसको इक्वेशन बना के द्विघात इक्वेशन बनाकर कर सकते हो, लेकिन द्विघात इक्वेशन बनाओगे उसमें टाइम ज़्यादा लगेगा, तो बेटर है आप ऑप्शन से ही कर लो। ठीक है दोस्तों, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखो मैं आपको हर तरह हर वेराइटी के क्वेश्चन करा रहा हूँ जो अब तक आयत पे बने हुए हैं। ठीक है, अच्छे से अच्छे क्वेश्चन, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप अच्छे से समझना। एक आयताकार पार्क की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो है। यदि कोई व्यक्ति 12 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से पार्क की परिसीमा पर साइकिल चलाता है और एक चक्कर 8 मिनट में पूरा करता है तो पार्क का क्षेत्रफल क्या होगा? ये होगा इसके ऑप्शन। ठीक है दोस्तों, देखो जी कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। सबसे पहले क्वेश्चन की लैंग्वेज समझो क्या क्या रखा है। लंबाई और चौड़ाई का अनुपात दे दिया, मान लिया हमने ये L इंटू बी की जो चौड़ाई का जो इनका अनुपात दिया है थ्री रेशो टू है, मान लिया L बराबर हमने थ्री एक्स है और B बराबर हमारी टू एक्स हो गई। ठीक है दोस्तों, आगे कहा है यदि कोई व्यक्ति 12 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से पार्क की परिसीमा पर साइकिल चलाता है, परिसीमा का मतलब क्या हो गया, पार्क के चारों ओर, यानी कि यहाँ से क्या निकलेगा हमारा परिमाप। ठीक है दोस्तों, तो अब देखो परिसीमा का मतलब परिमाप हो गया ये, और आयत का परिमाप कितना होता है two into L plus B, ये तो हमारा परिमाप होता है। यानी कि अगर मैं, और एक फॉर्मूला आपको याद होगा, चाल बराबर क्या होता है हमारा दूरी बटे समय। ठीक है, यहाँ से यदि मैं दूरी का फॉर्मूला निकालूं तो दूरी क्या आ जाएगा, दूरी बराबर यानी डिस्टेंस is equal to हो जाएगा हमारी स्पीड इंटू टाइम, यानी कि चाल गुना समय। ठीक है दोस्तों, तो जो दूरी है वो किसके बराबर हो जाएगी, हमारे जो मतलब परिसीमा भाई चारों ओर घूम रहा तो वो किसके बराबर हो जाएगी, दूरी के, यानी कि चाल गुना समय के। चाल कितनी दे रखी है हमारी 12 किलोमीटर प्रति घंटा, ये दी है 12 किलोमीटर प्रति घंटा। और जो हमारा एक चक्कर कितनी देर में लगाता है और समय कितना लग रहा, 8 मिनट का।
ये लग गया आठ मिनट। लेकिन देखो अब इन दोनों के मात्रा का अलग अलग हो गए। जो व्यक्ति की जो चाल है वो किलोमीटर प्रति घंटा में है और समय जो लग रहा है वो मिनट में है। तो इसको भी हम क्या कर लेंगे, इसको भी हम समय जो समय है उसको घंटे में चेंज कर लिया, यानी कि साठ से भाग कर दिया तो घंटे में चेंज हो गया। ठीक है दोस्तों, अब देखो जी, अब यहाँ से एल और बी की वैल्यू भी पुट कर दो। टू इंटू एल की वैल्यू कितनी है, थ्री एक्स, यानी कि तीन एक्स प्लस टू एक्स बराबर, इसको सोल्व कर लो, बारह कम बारह, बारह पंजे साठ, ये कितना हो गया आठ बटे पाँच, ये दो से कट जाएगा कितना चार, तीन एक्स और दो एक्स कितने हो गए पाँच एक्स, चार बटे पाँच, यानी कि एक्स बराबर कितना आ गया, एक्स बराबर आ गया हमारा चार बटे ये बीच के बटे में चले जाएगा पच्चीस। अब ये आया है हमारा किलोमीटर में। ठीक है दोस्तों, ये किसमें आया हमारा किलोमीटर में, लेकिन जो आंसर दे रखे हैं वो किसमें दिए हमारे मीटर में, तो इसको भी मीटर में चेंज कर लो। यानी एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, एक हज़ार मीटर, तो मल्टीप्लाई बाई वन थाउजेंड। अब देख लो इसको आगे सोल्व करो, पच्चीस से इसको काटेंगे, पच्चीस चौका सौ, यानी कितना हुआ चालीस, यानी कि जो x बराबर कितना आ गया हमारा चालीस गुना चार यानी एक सौ साठ मीटर। ठीक है दोस्तों, यहाँ से हमारी x की वैल्यू आ गई। हमें क्वेश्चन में निकालना क्या है, पार्क का क्षेत्रफल। क्षेत्रफल क्या होता है हमारा, एरिया होता है आयत का, लंबाई गुना चौड़ाई। लंबाई कितनी है हमारी तीन एक्स गुना चौड़ाई कितनी है हमारी दो एक्स, दो तीन छः, एक्स और एक्स, एक्स स्क्वायर। एक्स की वैल्यू कितनी आई है हमारी एक सौ साठ। अब इन दोनों की मल्टीप्लाई करा देंगे, यानी कि यहाँ पे एक्स की वैल्यू पुट कर दो पहले, सिक्स इंटू एक सौ साठ स्क्वायर है तो दो बार गुना करा देंगे। ठीक है दोस्तों, अब इनकी सबकी मल्टीप्लाई कराओ। देखो जी दो जीरो तो ये ऐसी ऑप्शन में देखो दो जीरो इसमें भी है, इसमें भी, इसमें भी, यानी ऑप्शन नंबर वन तो इसका आंसर हो नहीं सकता। अब क्या क्या बचा, सोलह सोलह कितने होते हैं हमारे, सोलह के गुना सोलह में कराएंगे दो सौ छप्पन, ये हो गया हमारा दो सौ छप्पन गुना छः, यानी कि अब इसकी गुना इसमें करा दो, दो जीरो ऐसी छः की गुना छः में कराएंगे, छः चंग छत्तीस का छः का, ठीक है, हासिल तीन, छः की पाँच में छः पंजे तीस और तीन तैंतीस, और छः दूनी बारह, बारह और तीन पंद्रह, यानी कि ये हो गया हमारा पंद्रह छत्तीस और डबल जीरो मीटर स्क्वायर। यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर, यानी कि ऑप्शन कौन सा ठीक है, option three is the right answer. ठीक है दोस्तों, तो अच्छा क्वेश्चन था, आप इसको अच्छे से देख लो, स्क्रीनशॉट ले लो। इसमें दो फॉर्मूलों का यूज हुआ है, ये भी आपने पढ़ा होगा, चाल बराबर दूरी बटे समय और दूरी बराबर क्या होता है चाल गुना समय। यानी कि कोई देखो, अब मैं आप जैसे ये मैंने एक आयत बनाया, एक आदमी है इसके चारों तरफ घूम रहा है, यानी कि ये इसका परिमाप ही तो हो गया चारों तरफ का, और ये जो हमारी जो टोटल दूरी दूरी होगी, यानी कि परिमाप बराबर इसकी टोटल दूरी, ये वाला हमने कंसेप्ट यहाँ पे लगा दिया और इसी से हमारा फाइनल जो पार्क का क्षेत्रफल आया ये इतना आ गया। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
तो दोस्तों आते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इस प्रकार है, यदि किसी आयत के एक विकर्ण तथा क्षेत्रफल की माप क्रम से 25 सेंटीमीटर एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर स्क्वायर हो तो आयत की लंबाई कितनी होगी। ऑप्शन है हमारे इकतीस सेंटीमीटर, चौबीस सेंटीमीटर, सत्रह सेंटीमीटर और सात सेंटीमीटर। ठीक है दोस्तों, अच्छा क्वेश्चन है, देखो कैसे करेंगे। एक आयत का विकर्ण दिया है, उसका क्षेत्रफल दिया है। सबसे पहले आपको फॉर्मूला पता होना है आयत का विकर्ण क्या होता है और आयत का क्षेत्रफल। देखो जी, आयत का जो विकर्ण यानी कि डी बराबर होता है under root L square plus के बी स्क्वायर, और जो एरिया यानी कि क्षेत्रफल होता है एल एल इंटू बी। ये दो फॉर्मूलों का हम यूज करेंगे यहाँ पर, ठीक है जी, इस पूरे क्वेश्चन को करने के लिए। आते हैं अब देखते हैं जी क्या है हमारा क्वेश्चन। सबसे पहले जो आ, इसकी विकर्ण की लंबाई दी है यानी कि under root L square plus के बी स्क्वायर बराबर कितनी दी है हमारी पच्चीस। ठीक है जी, कितनी दी है पच्चीस। उसके बाद एल इंटू बी की वैल्यू कितनी दी है यानी कि क्षेत्रफल दिया है हमारा एक सौ अड़सठ। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ से क्या करो, एल इसका अंडर रूट खत्म करो। अंडर रूट खत्म करने के लिए सबसे पहले दोनों पक्षों का हम क्या कर देंगे, वर्गमूल, वर्गमूल सॉरी वर्गमूल नहीं वर्ग क्या कर देंगे, इसका स्क्वायर ले लेंगे, यानी कि सी स्क्वायर से क्या करेंगे, ये इसका अंडर रूट हट जाएगा, यहाँ से आ जाएगा एल स्क्वायर प्लस के बी स्क्वायर बराबर पच्चीस का स्क्वायर क्या होता है हमारा छः सौ पच्चीस। ठीक है दोस्तों, यहाँ से हमारा ये आ गया। और एल इंटू बी कितना है हमारा एक सौ अड़सठ। हमने मतलब कक्षा आठ से पढ़ते आ रहे हैं एक फॉर्मूला ए प्लस बी का होल स्क्वायर का, ये दो तीन फॉर्मूले आप अच्छे से याद हो गए, यानी कि ए स्क्वायर प्लस के बी स्क्वायर प्लस के टू ए बी, और एक फॉर्मूला ए माइनस बी का होल स्क्वायर होता है ए स्क्वायर प्लस के B square minus two A B. ठीक है जी, ये फॉर्मूले आप बहुत अच्छे से आपको याद होंगे। तो इन फॉर्मूलों का ही प्रयोग हम यहाँ पे करते हैं। देखो हमारे पास L square plus B square का वैल्यू आ गई छः सौ पच्चीस, एल इंटू बी की वैल्यू आ गई एक सौ अड़सठ। देखो जी, एल प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है हमारा, यानी एल का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस के टू एल इंटू बी, ये होता है जी। अब देखो इसकी वैल्यू है एल, इसकी भी वैल्यू है, इसकी वैल्यू कितनी छः सौ पच्चीस plus two into L, L B की वैल्यू कितनी एक सौ अड़सठ, ये हो गई हमारी एक सौ अड़सठ। अब इन सबको जोड़ लो, छः सौ पच्चीस इन इसकी गुना कराएंगे दो अट्ठे सोलह, दो छः का बारह और एक तेरह, दो एकम दो और एक तीन। अब यहाँ से इनको भी जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा हमारा छः और पाँच ग्यारह, तीन और दो पाँच और एक छः, तीन और छः नौ, ये कितना हो गया हमारा, हो गया हमारा नौ सौ इकसठ, यानी कि एल प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर कितना आ गया नौ सौ इकसठ। हमें पता है इकतीस, इकतीस का स्क्वायर कितना होता है हमारा नौ सौ इकसठ, ठीक है जी, इकतीस का स्क्वायर कितना होता है नौ सौ इकसठ। अब हमें एल प्लस बी स्क्वायर का होल स्क्वायर बराबर, इसको मैं नौ सौ इकसठ को क्या लिख सकता हूँ, इकतीस का स्क्वायर, ठीक है जी, इकतीस का स्क्वायर। अब यहाँ से दोनों का स्क्वायर हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों तरफों का वर्गमूल ले देंगे। ये ले दिया जी दोनों तरफों का वर्गमूल, यानी यहाँ से हमारा क्या आया, L plus B is equal to आ गया इकतीस। ये इक्वेशन हमने वन मान ली, ठीक है दोस्तों। यहाँ से हमने एल प्लस बी की वैल्यू निकाल ली। अब हमें क्या चाहिए, हमें तो क्या निकालनी थी, लंबाई निकालनी है आयत की, यानी कि बी। अब देखो यहाँ से तो अभी निकलने के नहीं, अब क्या करेंगे हम, ये वाला फॉर्मूले का भी यूज कर लेंगे। अब एक चीज़ और देखो, हमारा यहाँ देख लो, यानी एल माइनस बी का होल स्क्वायर यदि मैं निकाल लूँ तो क्या होगा, एल का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर माइनस के टू एल इंटू बी, यानी कि इसकी वैल्यू कितनी है हमारी छः सौ पच्चीस और माइनस इस पूरे की वैल्यू कितनी आई है हमारी, ये आई है हमारी तीन सौ छत्तीस, ठीक है। यहाँ से इसमें से घटा लो, जब घटाएंगे कितना होगा, पाँच में से छः नहीं जा सकते तो ऐसे दस से ले लेंगे हम ढाई, तो कितना हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह में से छः गए तो कितने बच गए, पंद्रह में से छः गए कितने बचते नौ। यहाँ पे कितने हो गए हमारे एक, इधर से ले लिया ग्यारह, ग्यारह में से तीन गए आठ, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे कितने बच गए हमारे पाँच, पाँच में से तीन गए तो कितने दो, ये कितना हो गया हमारा दो सौ उनासी, ठीक है जी। तो यहाँ से हो जाएगा एल माइनस बी स्क्वायर बराबर क्या होगा टू एट नाइन। यहाँ से यदि मुझे एल माइनस बी की वैल्यू निकालनी हो तो कितना आ जाएगा, दोनों पक्षों का हम अंडर रूट ले लेंगे, ये हो गया हमारा, ठीक है जी। दोनों पक्षों का अंडर रूट दो सौ नवासी किसका स्क्वायर होता है, ये होता है हमारा सत्रह का स्क्वायर कितना होता है दो सौ नवासी, ठीक है जी। इसको मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ, यानी सत्रह का होल स्क्वायर और उस पूरे पे अंडर रूट, इसके स्क्वायर से ये अंडर रूट, इसके स्क्वायर से अंडर रूट कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से L minus B equal to कितना आ गया हमारा सत्रह। अब ये हमने मान ली इक्वेशन टू, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ से दो इक्वेशन आ गई, एल प्लस बी बराबर आ गया हमारा इकतीस और एल माइनस बी बराबर आ गया सत्रह। तो अब देखो यहाँ से क्या करेंगे हम दोनों, यहाँ पे लिखता हूँ मैं एल माइनस बी बराबर कितना है हमारा सत्रह और एल प्लस बी बराबर कितना है इकतीस। इन दोनों इक्वेशन को सोल्व करना है और यहाँ से हमें लंबाई निकालनी है आयत की, यानी कि एल की वैल्यू निकालेंगे। मैंने आपको पीछे भी बताया था ऐसी इक्वेशन को सोल्व करने के लिए क्या करते हैं, शॉर्टकट तरीका क्या था, जब हमें एल निकालना हो तो क्या करेंगे, इन दोनों को जोड़ देंगे और दो से भाग, यानी कि सत्रह प्लस इकतीस डिवाइड बाई टू। अब देखो जी जोड़ो, एक और सात आठ, एक और तीन कितना हो गया चार बटे दो, अड़तालीस को जब हम दो से भाग करेंगे कितना आ गया चौबीस। यही हमारा क्या हो जाएगा सेंटीमीटर, यानी चौबीस सेंटीमीटर। यही हमारा आंसर, यानी कि हमें आयत की लंबाई निकालनी थी, ऑप्शन सेकंड ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, एक बार देख लो अच्छे से, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, काफ़ी लेंथी हो गया है, इसकी कैलकुलेशन ऐसी ही है। ठीक है पर तो दोस्तों ये तो इसका पूरा लेंथी वाला जो हम यानी कि फॉर्मूला का यूज करके कर सकते हैं, लेकिन अब इतना बड़ा क्वेश्चन थोड़ी हमें पेपर पे करना, हमें तो शॉर्टकट चाहिए। अब इसकी जो शॉर्टकट ट्रिक है आप वो समझो, देखो कैसे करेंगे, बहुत ईजी, मैं आपको मतलब कुछ ही सेकंड में आप इस तरह के क्वेश्चन को कर सकते हैं। आप देखते हैं कैसे करेंगे। तो दोस्तों अब देखो इसका शॉर्टकट तरीका क्या होता है। सबसे पहले आपको हमने बताया था, देखो आयत, सबसे पहले आयत का डायग्राम बनाओ। ये बनाया हमने एक आयत, ठीक है जी, ये हमारा आयत हो गया, इस तरीके से बना दिया हमने एक आयत। ये हमने ए मान लिया, ये बी हो गया, ये सी हो गया और ये पॉइंट डी हो गया, ठीक है जी। और इसका मैंने ये विकर्ण बना मिला दिया यहाँ से यहाँ तक, ये हो गया हमारा डी, ठीक है जी। क्वेश्चन में यानी कि विकर्ण यानी कि डी की वैल्यू कितनी दी हुई है पच्चीस, यानी कि ये तो कितना हो गया हमारा पच्चीस, ट्वेंटी फाइव, ठीक है दोस्तों। अब हमें निकालना क्या है, लंबाई यानी कि एल, ये हो गई हमारी चौड़ाई यानी बी, ठीक है दोस्तों। आपको देखो सबसे पहले आपको याद रखना होगा एक ट्रिपल, अब देखो ये क्या बन गया हमारा ए बी सी, ये एक समकोण त्रिभुज बन गया हमारा। ए बी सी क्या हो गया हमारा, एक त्रिभुज है हमारा ए बी ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी कैसा त्रिभुज है, समकोण। समकोण यानी ये कितने का कितने डिग्री का एंगल है, 90 डिग्री का, ठीक है दोस्तों। ये हो गया हमारा 90 डिग्री का एंगल। जब इस तरीके से हमारा कोई भी कंडीशन बनती है तो हम क्या करते हैं, जैसे एक ट्रिपलेट होता है यानी कि तीनों भुजाएं होती है, जब हमारी कर्ण कितनी दी हो 25, यानी कि सबसे बड़ी जो भुजा 25 दी हो तो उसका ट्रिपलेट क्या बनता है सात चौबीस और पच्चीस। इसको आप याद रखना, सात चौबीस और पच्चीस। जो सबसे बड़ी भुजा है वो, सॉरी, जो सबसे बड़ी संख्या है वो त्रिभुज की क्या होती है, कर्ण, यानी कि सबसे बड़ी वाली भुजा की वो हो जाएगी, इसका मान हो जाएगा। यानी कि ये हमारा एसी की जो वैल्यू आई कितनी आई है ट्वेंटी फाइव, और जो छोटी होती है वो हो जाती है हमारी क्या, चौड़ाई, और जो बीच वाली ये बचेगी ये क्या हो जाएगी हमारी लंबाई। बस यही हमें निकालनी थी। हम इसको शॉर्टकट अगर हमें ये आता है यहाँ से बिल्कुल सेम देखते और कर देते, यही हमारा आंसर हो जाता, यानी कि जो ऑप्शन नंबर टू है वो इसी से भी हम कर सकते थे, ठीक है दोस्तों।
दोस्तों देखो, ये तो इस तरीके से हम क्वेश्चन कर सकते थे। मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिपल एट लिखा रहा हूँ, उनको आप याद कर लेना जिनका हम डायरेक्ट यूज करते हैं। जैसे पहले तो हो गया सात चौबीस पच्चीस ही हो गया, एक हो गया हमारा तीन चार पाँच, एक इस ट्रिपल एट का भी बहुत ज़्यादा यूज होता है, तीन चार पाँच। एक हो गया हमारा क्या पाँच बारह और तेरह, एक हो गया हमारा ये पाँच बारह तेरह, एक ये भी लिख लो आठ पंद्रह और सत्रह। ये कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिपल एट है जिनका प्रयोग हम बीच बीच में कहीं पे भी कर सकते हैं, तो आप इनको अच्छे से याद कर लेना। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं आगे। तो दोस्तों आते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इस प्रकार है, एक आयताकार मैदान की चौड़ाई तथा लंबाई तीन अनुपात चार के अनुपात में है। उस मैदान का क्षेत्रफल एक बटे बारह हेक्टेयर है, तदनुसार उस मैदान की चौड़ाई कितनी होगी। सिंपल सा क्वेश्चन है, आप आराम से कर लोगे, फॉर्मूले से करना है। कैसे करेंगे देखो जी, क्या क्या दिया है, चौड़ाई और लंबाई, यानी कि चौड़ाई बी और लंबाई एल का Ratio दे दिया थ्री Ratio फोर, और जो एरिया दिया है, एरिया दिया है हमारा एक बटे बारह हेक्टेयर, यानी कि क्षेत्रफल एक बटे बारह हेक्टेयर। ठीक है दोस्तों, ये जो इसके जो चौड़ाई निकालनी है हमें वो मीटर में बताना है, मीटर में। ठीक है दोस्तों, मीटर में निकालनी है। एक हेक्टेयर बराबर कितने मीटर होते हैं ये बताओ। चलो, एक हेक्टेयर बराबर कितने मीटर होते हैं कमेंट करके लिख के बताओ। एक हेक्टेयर में कितने होते हैं, one hectare is equal to ten thousand metre. ठीक है जी, अब यहाँ से हम हेक्टेयर को चेंज करके मीटर में लाएंगे तो क्या करेंगे, इसमें दस हज़ार से मल्टीप्लाई करा देंगे। ये हो गई हमारी दस हज़ार से मल्टीप्लाई कराओ जी। अब यानी एरिया हमारा इतने मीटर स्क्वायर हो गया अब ये। ठीक है जी, उसके बाद तो मैदान की चौड़ाई निकालनी है, चौड़ाई और लंबाई का अनुपात दिया है, तो हमारा एरिया क्या होता है आयत का, लंबाई गुना चौड़ाई, यानी कि यहाँ से हो जाएगा हमारा बी इंटू एल बराबर ए, ये कितना है हमारा three x into four x बराबर एक बटे बारह मल्टीप्लाई बाई टेन थाउजेंड। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ से इसको सोल्व कर लो, चार से ये कट जाएगा हमारा, चार एकम चार, चार से इसको काटेंगे तो पच्चीस और दो जीरो ये। ठीक है जी, इतना आ गया। उसके बाद अब यहाँ पे बच गया हमारा तीन, तीन इधर गुना में तो ये चले जाएगा इसके बटे में, ये हो गया, यानी कि यहाँ से जो एक्स स्क्वायर बराबर कितना आ जाएगा हमारा पच्चीस सौ बटे बारह ती छत्तीस। ठीक है जी, अब यहाँ पे स्क्वायर है, स्क्वायर हटाएंगे तो इधर क्या चले जाएगा, इस पर चढ़ जाएगा हमारा क्या अंडर रूट। तो ये जब इसको बाहर निकालेंगे पच्चीस सौ किसका स्क्वायर हो जाएगा हमारा बताओ, यानी कि पचास का, और छत्तीस किसका, ये हो जाएगा हमारा छः का। यानी यहाँ से कितना आ जाएगा, यदि मैं इसको दो से भाग करता हूँ तीन बार, दो से इसको भाग करता हूँ पाँच बार, तो ये आ गया हमारा पच्चीस बटे तीन। एक्स कितना आ गया पच्चीस बटे तीन। हमें निकालने क्या है मैदान की चौड़ाई, और मैदान की चौड़ाई है कितनी तीन एक्स, मैदान की चौड़ाई है कितनी तीन एक्स। चौड़ाई बराबर कितनी है, तीन एक्स। एक्स की वैल्यू रख दो, एक्स की वैल्यू कितनी है, पच्चीस बटे तीन, ठीक है जी, ये तो है, तीन से तीन कैंसिल, कितना बच गया, पच्चीस मीटर। ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर। सिंपल सा क्वेश्चन था, इजीली आप कर सकते थे फॉर्मूले लगाकर। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आठ मीटर लंबे और छः मीटर चौड़े एक कमरे के फर्श को ढकने के लिए चार सेंट चार डेसीमीटर, क्या दिया है, चार डेसीमीटर, इसको देख लो अच्छे से, चार डेसीमीटर वर्ग क्षेत्रफल वाले कुल कितनी टाइलों की आवश्यकता होगी। अब देखो जी, वर्ग क्षेत्रफल वाले यानी कि क्षेत्रफल वाली ईंटों की हमें टाइलों की संख्या बतानी है कितनी होगी। तो इस तरह के क्वेश्चन को कैसे करते हैं, जो भी कमरे का क्षेत्रफल होगा, जो भी कमरे का क्षेत्रफल और जो टाइलों के जो हमारे जो फर्श को ढकने के लिए चार डेसीमीटर वर्ग क्षेत्रफल वाली कुल कितनी टाइलों की आवश्यकता, यानी कि जो ईंट का साइज है वो चार डेसीमीटर, इसके क्षेत्रफल से और कमरे के क्षेत्रफल को यदि हम भाग कर देंगे तो हमें क्या आ जाएगी, टाइलों की कुल संख्या पता लग जाएगी। ठीक है, तो देखो करते हैं जी, सबसे पहले हमें क्या निकालना है, कमरे का क्षेत्रफल। कमरे का क्षेत्रफल, कमरा कैसा है हमारा, एक कमरा होता है हमारा आयताकार। ठीक है जी, कमरे का क्षेत्रफल क्या होता है, एल इंटू बी। एल कितना है हमारा आठ मीटर और जी बी कितना है हमारा छः मीटर, यानी कितना हो गया, ये हो गया हमारा आठ छः अड़तालीस मीटर स्क्वायर। ठीक है जी, ये दिया है हमारे मीटर में, और जो हमारी टाइलों के जो टाइल का साइज है वो डेसीमीटर में है। यानी कि एक चीज़ याद रखना कि एक मीटर बराबर दस डेसीमीटर होते हैं जी। और पीछे हमने आपको एक छोटी सी गलती बता दी थी, क्वेश्चन तो ठीक था लेकिन हमने यहाँ पे गलती लिखा दिया था वो, यानी कि एक हेक्टेयर, यानी कि एक हेक्टेयर में कितने मीटर होते हैं हमारे, सौ मीटर होते हैं। ठीक है दोस्तों, ये दोनों चीज़ आप अच्छे से याद रख लेना। अब देखो जी, यदि मुझे इसको चेंज करना है किसमें, ये चेंज करेंगे हम, तो हमें हम यहाँ पे देखो ये मीटर में है तो इसको भी डेसीमीटर में बदलने के लिए क्या करेंगे भाई, एक मीटर बराबर दस डेसीमीटर, और यहाँ पे टोटल मीटर यानी कि इसकी दो बार गुना हो जाएगी दस की, भाई स्क्वायर है तो इसका भी स्क्वायर हो जाएगा, यानी ये कितना हो जाएगा अड़तालीस सौ डेसीमीटर हो जाएगा जी कमरे का क्षेत्रफल। उसके बाद इन्होंने कहा है जो मतलब जो टाइल होगा उसका आकार कितने कितने कैसे आकार की होगी, चार डेसीमीटर के, यानी कि चार डेसीमीटर उसकी लंबाई होगी और चार डेसीमीटर उसकी चौड़ाई होगी, वो भी एक आयताकार, तो उसका जो क्षेत्रफल होगा उसका क्षेत्रफल भी कितना हो जाएगा, चार मल्टीप्लाई बाई चार, यानी कितना सोलह डेसीमीटर स्क्वायर। ठीक है जी, अब हमें निकालना है टाइलों की संख्या, तो टाइलों की संख्या कितनी होगी, टाइलों की संख्या बराबर यानी कि कमरे का क्षेत्रफल बटे टाइल का क्षेत्रफल। कमरे का क्षेत्रफल कितना? अड़तालीस सौ बटे टाइल का क्षेत्रफल कितना? सोलह। सोलह से अड़तालीस सौ को भाग करेंगे तो सोलह तीन अड़तालीस यानी कितना आ गया? तीन सौ। तो जो टोटल टाइल लगेगी उस कमरे में तो कितनी होगी, कितनी टाइल लगेगी? तीन सौ। यही हमारा क्या हो जाएगा? आंसर। ठीक है, देख लो, समझ आ गया होगा। यानी कि सबसे पहले हम कमरे का क्षेत्रफल निकाल लिया और फिर जो टाइल का साइज है यानी कि टाइल कितनी है, जो देखो एक कमरे के फर्श को ढकने के लिए चार डेसीमीटर वर्ग क्षेत्रफल वाली यानी कि चार बाई चार की होगी, चार चौड़ाई चार लंबाई। ठीक है, तो कितनी आवश्यकता पड़ेगी टाइलों की, टाइलों की जो संख्या निकालते हैं कमरे का क्षेत्रफल बटे टाइल का क्षेत्रफल यानी कि अड़तालीस सौ बटे सोलह, सोलह से अड़तालीस सौ को भाग करेंगे कितना आ जाएगा? तीन सौ। यही हमारा आंसर। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक आयताकार प्लाट का परिमाप 48 मीटर और क्षेत्रफल 108 मीटर स्क्वायर है, तो प्लॉट के आयाम यानी कि आयाम का मतलब है लंबाई और चौड़ाई, लंबाई और चौड़ाई की वैल्यू निकालनी है। ऑप्शन हमारे ये हो गए। तो दोस्तों आप इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लो, मैं साइड हो जाता हूँ, और इस क्वेश्चन के जो आंसर है आपको कमेंट करके हमको बताना है। ठीक है जी, क्या इसका आंसर आएगा। और जो मैंने क्वेश्चन आपको कराए हैं इन सभी क्वेश्चनों के आप बार बार प्रैक्टिस करें घर पर। आपको पता है बहुत ज़्यादा बहुत बड़ी महामारी हमारे देश में फैल चुकी है और बहुत ज़्यादा इससे दिक्कत हो रही है। तो फिर मैं आपसे बार बार यही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, प्लीज़ आप अपने घर पे रहे, सेफ रहे, घर से बाहर बेवजह ना निकले, ठीक है, और पढ़ाई करते रहे, रेगुलर रेगुलरिटी बनाए रखे, ठीक है। कभी ये सोचने लग जाओ कि कोरोना है तो अभी पेपर नहीं होंगे, पेपर पोस्टपोन हो रहे हैं। दोस्तों आपको पता है जो बच्चा लगातार कंटिन्यूटी बनाए रखेगा वो कुछ अलग ही करता है हमेशा। तो आप भी हमेशा अपनी जो आपका फ्लो है, जिस रूटीन से आप डेली पढ़ते हो उसको तोड़ना मत, कंटिन्यूटी एकदम अच्छे से डेली करते रहो, ठीक है। इन क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते रहो। फिर आपसे कल मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ में। जय हिंद, धन्यवाद।